गुड मोर्डिंग डियर स्टुडेंट्स मैं अमित दुवेदी बीबियस इंटर कालेज स्युगुटी प्रियाग राज बच्चों आज पुना मैं साइन्स के बाइलोजी भाग में क्लास टेंथ के लिए पुना उपस थी तुहूं और पिछली लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि मैं डाजिस्ट्यू सिस्टम पर चर्चा करूँगा human digestive system पर मनुस के पाचनतंत्र पर तो मैंने आपको बताया था कि जो human digestive system है मनुस का जो पाचनतंत्र है उस पाचनतंत्र से एक्जाम में आपके लगभग चार से छे नंबर के questions पूछे जाते हैं और इस topic को आपको बहुत अच्छे से तयार करना है कभी-कभी जो question यहां से बनता है एक तो question बनता है मनुस के पाचनतंत्र का सचित्रवर्ण कीजे जब भी बनेगा लांग में बन जाता है यह question बनता है कि मनुस के आहार नाल के बिभिन भागों में भोजन की पाचन का सचित्रवर्ण कीजे या कभी-कभी छोटी-छोटी पार्ट में question बनते हैं कि लीबर का कारी क्या होता है, अमासय का कारी क्या होता है शरीर की कौन सी ग्रंथी, मिस्रित ग्रंथी होती है तो इस type की questions कई बार board exam में बने हैं और इस topic को आपको बहुत ही carefully समझना है अच्छे से आपको समझना है और आईए एक करके हम इसके structure के बारे में आपसे discuss करते हैं आप जानते हैं मनुष एक प्रिकार से बहु कोश की ये प्राड़ी है इसकी पहले आपने अमीबा में पोश्ण पढ़ा था अमीबा आपका एक कोश की ये प्राड़ी है अब यहाँ पर आप बहु कोश की प्राड़ी हों की चर्चा करने दा रहें विसेस करके मनुष में तो जैसा कि यहाँ पर लिखा है मनुष की पाचनतंत्र की संड़चना तो नार्मली यहाँ पर हम आपको पाचनतंत्र का structure बताने का प्रयास करेंगे उसको आप ध्यान से समझेगा ध्यान दीजेगा बिटा structure of human digestive system मनुष के पाचनतंत्र की है यह शंड़चना कुछ इस टाइब से आपका structure है यह आपका मुख हो गया विसेस रोप से मुख हुआ मुख और यह मुख गुई का आगे अभी मैं आपको बताता हूँ यह जो रचना है इस रचना को कहा जाता है विसेस रोप से यह है ग्रास नली सकरी नली होती है और यह लगभग 25 से 30 सेंटी मीटर लंबी होती है इस ग्रास नल से ऐसी रचना निकली होती है और इस रचना को आप अमाशे या इस्टमक कहते हैं अमाशे के ओपर दाई और कुछ इस टाइब से रचना होती है इस रचना को कहा जाता है विसेस रोप से इसको कहा जाता है अकरत या जिसको आप लीवर कहते है या जिगर कहते है ये दो भागों में बटा होता है और इसका जो बड़ा भाग होता है इसके बड़े भाग में इसके बड़े भाग में एक थैली नुमा रचना होती है और इस थैली नुमा रचना को गाल व्लेडर या इसको पित्ता से कहते है तो ये आप लीवर हो गया ये रचना यहां से आमा से आगे जा करके ये छोटी आत का भाग है इसको बिसेश रूप से ग्राहणी कहते हैं और इसी भाग से एक प्रकार की ग्लेंड्स होती है मिस्रित ग्लेंड्स जिसे आप अगनाशे कहते हैं ये मिस्रित ग्राइग होती है क्यों होती है कईवार यहां से बोड इकशाम में भी आपके कोश्टन पूछे गये हैं आगे अवी हिम चर्चा करेंगे ये ग्राणी भाग था और यहां से ये रचना निकली होती है नेक्ष जो बात आती है वो आपकी ये बड़ी आत है विशेस रूप से बड़े आत की रचना है इस टाइप से है इस टाइप से रचना है ये बड़ी आत है मनुष्य के और इसी बड़ी आत से ये एक अंधनाल जुड़ी होती है इस टाइप से ये रचना हो गई आपकी विशेस रूप से बड़े आत की और इसी के अंदर आपकी कुंडलित रचना जो होगी आगे बताते हैं आपको ये आपकी बड़े आत का भाग हुआ ये ऐसे होती ही रचना इस टाइप से जो बड़ी आत है इसके तीन भाग हैं एक तो सीकम होता है दूश्रा कोलन होता है और तीसरा रेक्टम होता है इस टाइप से ये लापकी लार्ज इंटेस्टाइन होई और यहां से ये आपकी छोटी आत है और छोटी आत लगभग 6-7 मीटर लंबी शकरी और कुंडली तो होती है 6-7 मीटर नाम की छोटी आत है लेकिन ये लंबाई में क्या होती है बड़ी होती है लेकिन जो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन या जो बड़ी आत होती है ये केवल 1.5 मीटर के आसपास क्या होती है लंबी होती है इस टाइप से ये आपकी इसमाल इंटेस्टाइन हुआ और इसी भाग से ये कोलन की रचना है कोलन है यहां से अपचित जो भोज जिपदार्थ होता है वो बाहर निकलता है ये रचना हो गए इस टाइप से यहां पर विटर एक ग्लैंड्स होती है और इस ग्लैंड्स को कहते हैं कर्डमूल इस भाग में जीब के नीचे संख्या में दो होती है एक यहां ग्लैंड्स एक यहां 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 कि लार ग्रंतियां होती हैं इस टाइप से यह आपका लीवर है यह हो गया आपका इस टमक जिसको आप अमाशे कहते हैं तो ये रचना पिटव बन करके क्या हुई तैयार हो गए ध्यान दीचे मनुष का जो पाचन तंत्र है या पाचन तंत्र की जो संदचना है यह जो भाग है इस भाग को कहा जाता है मुख और यह जो रचना है मनुष्य का जो मुख है दो मानसल ओठों के द्वारा क्या होता है घिरा होता है और इसके अंदर की जो रचना होती है अंदर का जो खाली अस्थान है उसको कहते हैं मुख गोहा इसको कहते हैं कर्ड मूल गरंथ इसको कहते हैं अधो हनुगरंथ इसको कहा जाता है अधो जीवा अधो जीवा गरंथ अधो हन कर्ड मूल और अधो चीवा ये आपकी तीनु होती है लार गरंथ इसको लार गरंथ ही कहते हैं तो कई बार यहां से बोड़ इजा में कोश्चन बना है बेटा कि मनुष के मुख में कितनी जोड़ी लार गरंथियां होती हैं तो मनुष के मुख में तीन जोड़ी लार गरंथियां होती हैं कर्ड मूल गरंथ कर्ड माने होता है कान और मूल माने जड़ कान की जड़ कान के निचले भाग में दोनों कान के निचले भाग में संख्या में दो तो कर्ड मूल जो ग्लैंड्स है कर्ड मूल गरंथियां ऐसे इस रूप से जो आपकी कर्ड मूल गरंथि है कर्ड मूल गरंथियां भी संख्या में कितना दो अदोहन गरंथियां जीव के पस्च पार्षुभाग में ये भी संख्या में दो और अधो जीवा जीब के नीचे संख्या में कितना दोनों साइड? जीब के दोनों साइड आगे की ओर अधो जीवा ये भी संख्या में क्या होती है? दो होती है, तो टोटल कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती है, कई बार बोड एक जाम में पूछा है कि मनुष के मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है, तो विशेश रूप से बेटा मनुष के मुख में तीन जोड़ी क्या होती है, लार ग्रंथियां होती हैं यह जो रचना है इसको कहते हैं ग्रास नाल ग्रास नाल या ओश्व फाइगस स तो मनुष्ट का जो ग्रास नाल है यह लगभग आपका 25 स से 30 सेंटीमीटर क्या होता है लंबा होता है और 2.5 सेंटीमीटर व्यासका होता, इसकी जो चोड़ाई है, या लगबग 2.5 cm, और इसकी जो लंबाई होती है, लगबग 25 से 30 cm होती, जिसको ग्राशनाल कहते हैं, ये जो रचना है, ये आपका पापी पेट कहलाता है, या जिसको आप कहते हैं, आमाशे, ये हो गया आपका विसेस रूप से, आ एक्रित, या जिसको आप लीवर कहते हैं, ये जो थैली नुमा रचना है, इस थैली नुमा रचना को कहा जाता है, पितासे, जिसको आप इंगलिश में गाल ब्लेडर कहते हैं, और इसमें विसेस रूप से पितरश भरा होता है, इश्भाग को कहते हैं, ग्राहणी, या डि यूडेनम कहते हैं, इसी कहा जाता है अगनाशे, अगनाशे एक मिस्रित ग्रंती होती है, क्योंकि इसके द्वारा एंजाइम और हार्मोन्स दोनु स्रावित होते हैं, ये आपकी हो गई बड़ी आंत, इसको लार्ज इंटेस्टाइन कहते हैं, ये बड़ी आंत हो गई, बड़ी आंत, और ये हो गई आपकी छोटी आंत, बड़ी आंत का ब्यास ज्यादा होता है, इसलिए इसको बड़ी आंत कहते हैं, छोटी आंत इसकी लंबाई ज्यादा है, ये छोटी आंत हो गई, ये जो भाग है इसको कहेंगे कोलन, इसको कहा जाता है, कोलन और ये जो फूला हुआ भाग है इसको विशेश रूप से हम कहते हैं सीकम क्या कहते हैं सीकम कहते हैं तो ये जो जा रहा है कोलन इस कोलन को कहा जाएगा आरोही कोलन इसको कहेंगे आरोही कोलन इसको कहा जाएगा अनुप्रस्थ कोलन इस भाग को जो ऐसे है इसको कहा जाएगा अनुप्रस्थ कोलन तीन है आपके और ये है आपका आवरोही आवरोही कोलन ये जो रचना है बिटा इसको कहते हैं इलियो सीकल वाल्ब कई बार बोड़ एजाम में यहां से कोश्चन बना है कि छोटी आत और बड़ी आत के संधियस्थल को क्या कहते हैं इलियो सीकल वाल्ब कहते हैं ये भाग हो गया इसका क्रिम रूप परिशे सी क्या या बर्मी फार्म अपेंडिक्स क्रिम रूप परिशे सी क्या क्रिम रूप परिशे सी क्या हो गया ये भाग विशे सी रूप से ये जो भाग है बर्मी फार्म अपेंडिक्स इसको कहेंगे मलासे ये मलासे हो गया और इसको मल द्वार कहेंगे इसको क्या कहते हैं मल द्वार कहते हैं तो ये तो विटा एक प्रगार से आपका क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम है तो मनुस्य का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है यह दो मुख्य भागों में बटा होता है यानि जो पाचन तंत्र है यह दो मुख्य भागों में बटा होता है पाचन तंत्र पाचन तंत्र एक तो आपका आहार नाल होता है एक तो आपका एलिमेंटरी कैनाल होता है इसको आहार नाल या पाचक अंग कहते हैं आहार नाल या इसको पाचक अंग कहते हैं दूसरा आपका होता है बिटर डाइजेस्ट्यू ग्लेंड इसको कहते हैं पाचक ग्रंथियां इसको क्या कहते हैं पाचक ग्रंथियां तो आहार नाल, मनुष्ट का जो आहार नाल होता है या लगभग 8 से 10 मीटर लंबा होता है, इसकी अंतरगत एक तो आपका मुख आता है, मुख, मुख गुहिका, जिसको आप बक्कल एंड बक्कल का अबिटी कहते हैं, दूशरी आती है यहांपर ग्रशनी, देगे बिटा, यह जो प्वाइंट है, इसको आप क्या कहते हैं, यह भाग ग्रशनी कहलाता है, क्या कहलाता है, ग्रशनी, तीसरी जो रचना है, वहाँ है ग्रास नाल, मनुष्ट का जो ग्रास नाल है, वह अभी मैंने बताये 25 से 30 cm लंबा होता है और इसका जो ब्यास होता है वह 2.5 cm होता है नेक्स जो बात आती है वह है आमाशे या जिसको आप इस्टमक कहते हैं नेक्स जो भाग है वह है बड़ी आंथ नेक्स आपका है छोटी आंथ बड़ी आंथ इसकी तीन भाग है एक भाग आपका शीकम कहलाता है दूश्रा भाग कोलन और तीसरा भाग रिक्टम या इसको मलासे कहते हैं छोटी आथ है इसकी भी तीन भाग है एक आपका है ग्रहणी दूश्रा यहाँ पर है मध्यांत्र इसको डियोडे नम इसको जेजुनम मध्यांत्र और तीसरा भाग है सेसांत्र या इसको इलियम कहते हैं नेक्स जो बात यहाँ पर आती है डाजिस्ट्यू ग्रंट्स में सबसे पहली जो ग्रंट्स है वह है आपकी लार ग्रंथ लार ग्रंथ स को कहते हैं सैली वरी ग्लेंट्स लार ग्रंथ या लार ग्रंथ दूसरी जो ग्लेंट्स है वह है आपकी जठर ग्रंथ जठर ग्रंथ इसको कहते हैं गेस्ट्रिक ग्लेंट्स तीसरी जो ग्लेंट्स है वह है एक्रित या जिसको आप लिवर कहते हैं निक्स्ट है अगनाशे इसको पेंक्रियास कहते हैं और अंतिम जो ग्लेंड से है आंत्रिय ग्रंथियां या आंत्रिय ग्रंथ इसको कहा जाता है इंटेस्टाइनल ग्लेंड्स या ग्लेंड इंटेस्टाइनल ग्लेंड्स तो यह आपका मुख मुख गुई का हुआ जिसको आप कहते हैं बक्कल एंड बक्कल कैविटी इसको कहते हैं इसको कहा जाता है इस्टमक यह आपकी हो गई विसेश रोप से लार्ज इंटेस्टाइन इसको कहते हैं इसको कहते हैं इसमाल इंटेस्टाइन बड़ी इसमाल इंटेस्टाइन यानि छोटी आत तो बिटा हमारा जो पाचन तंत्र है मनुष्य का जो पाचंत अंत्र है वो दो मुख्य भागों में बटा होता है एक तो आपका आहार नाल होता है या जिसे आप पाचक अंग कहते हैं तो मनुष्य का जो आहार नाल है वह आठ से दस मेटर क्या होता है लंबा होता है ठेक है इसके अंतरगत यह विशेश रूप से मुख से ले करके रेक्टम तक एनस तक क्या होता है फैला होता है इसके अंतरगत मुख मुख गोहिका ग्रशनी ग्रासनाल अमासे बड़यात और छोटयात ये सारी रचनाय आती हैं पाचक गरंथियों में ऐसी गरंथियां जो भोजन के पाचन में सहायक होती है उन्हें हम पा अधो जीवा इसी कड़ मुल की द्वारा विसेश रूप से आपकी टायलिन एंजाइम निकलता है नेक्षे जठर ग्रंतियां या गैस्ट्रिक ग्लेंट्स कहते इसको ये विसेश रूप से यहां पर अमाशे में 1.5 से लगबग 4 करोन के आसपास छुड़ी छुड़ी विभिन प्रगार की भोज पदार्थों को पचाने वाले एंजाइम्स होते हैं नेक्षे यहां पर है लिवर शरीर का सबसे महतपूर अंग है शरीर की सबसे बड़ी ग्लेंड्स होती है नेक्षे है अगनाशे अगनाशे एक प्रगार की मिस्रित ग्रंति होती है इस ग्रंत होते हैं आगे इनकी हम एक एक करके चर्चा करेंगे संचीत रोप में यहाँ पर समझ लेसे मुख मुख गोईका बता चुके हैं मनुसका जो मुख है दो मांसल ओठों की द्वारा घीरा होता है और अंदर की जो थैली होती है उसको मुख गोईका या बकल कैविटी कहते अंचीत होता है कलेक्ट होता है और इसी में सबसे पहले पाचन की प्रिक्रिया क्या होगी अच्छे से प्रारंब होती है नेक्स्ट आपकी है बड़े आत और नेक्स्ट आपका क्या है छोटी आत तो बच्चों इसके आगी नेक्स्ट एक एक करके टॉपिक को नेक्स्ट व झाल झाल